अक्सर ऐसा देखा जाता है कि घर में धन का अभाव होता है या फिर आप पैसे कमा के तो लाते हैं लेकिन रुकता नहीं है। तो आज हम ऐसे ही तीन उपायों की बात करने वाले हैं जो यदि आप करेंगे पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ यदि आप करेंगे तो 60 दिनों के अंदर अंदर आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। नमस्कार, मैं Astrologer chandra prakash verma 27 Nakshatram में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे उपायों की, तीन ऐसी चीज़ें जो यदि आपके घर में हैं और आप पूरी श्रद्धा के साथ ये काम कर रहे हैं, यह उपाय कर रहे हैं, तो आपके जीवन में धन का अभाव नहीं रहेगा। जो भी धन कमा के लाएंगे आप वह टिकेगा, वह आप इकट्ठा कर पाएंगे अपने भविष्य के लिए और आपकी सुख समृद्धि में भी वृद्धि होगी। तो धन के लिए पहला ग्रह जो रिस्पॉन्सिबल है वह गुरु ग्रह है। जन्मपत्रिका में भी पांच भावों के कारक ग्रह गुरु, देवगुरु बृहस्पति होते हैं। इनका बहुत ही महत्व है। वैसे तीन ग्रह हैं विशेष तौर से जो धन के लिए आपकी जन्मपत्रिका में या आपके जीवन में रिस्पॉन्सिबल होते हैं, विशेष तौर से उत्तरदायी होते हैं। उनमें से पहला ग्रह है देवगुरु बृहस्पति, अर्थात बृहस्पति ग्रह, जिनको गुरु ग्रह भी कहते हैं। तो पहला उपाय हम करेंगे गुरु ग्रह का। आपको करना क्या है, प्रतिदिन नहाते समय अपने नहाने वाले जल में एक चुटकी हल्दी पाउडर डालकर स्नान करें और स्नान करने के बाद अपने नाभि स्थल और मस्तक पर हल्दी का टीका लगाएं। पुनः कहना चाहूँगा, नहाने वाले जल में प्रतिदिन एक चुटकी हल्दी पाउडर डालकर स्नान करें और नहाने के बाद अपने नाभि स्थल पर और अपने मस्तक पर हल्दी का टीका लगाएं। इससे आपके गुरु ग्रह बलवान होंगे, उनको बल मिलेगा और जिसके कारण आपका धन का सोर्स खुल जाएगा, धन आने लगेगा। गुरु ग्रह डिसीजन के लिए उत्तरदायी होते हैं। जो भी आप जीवन में निर्णय लेते हैं, चाहे वह आर्थिक निर्णय हो या किसी भी तरीका तरीके का निर्णय हो, तो यदि गुरु ग्रह आपकी जन्मपत्रिका में कमजोर हैं, खराब हैं, तो आपके निर्णय गलत होते हैं और एक निर्णय, एक गलत निर्णय पूरे जीवन को बर्बाद कर सकता है। तो गुरु ग्रह यदि आपके अच्छे हैं तो आपके निर्णय लेने की क्षमता का विकास होता है। आप जो भी डिसीजन लेते हैं वह पूरे सोच समझकर और सही डिसीजन लेते हैं, जिससे आपके आर्थिक मामले भी सुदृढ़ होते हैं और धन के आवागमन के रास्ते भी खुल जाते हैं। इससे आपकी ज्ञान की भी वृद्धि होती है। अब धन तो आने लगा, लेकिन यदि धन रुके ना तो उसका क्या मतलब है? धन आ रहा है लेकिन उससे अधिक स्पीड से जा रहा है। आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत पैसे कमाते हैं लेकिन उनके पास धन रुकता ही नहीं और उन्हें पता भी नहीं चलता कि ये कहाँ जा रहा है। कहीं हॉस्पिटल के खर्चे में चला गया, कहीं अनावश्यक शॉपिंग में चला गया, कहीं एक्सीडेंट्स इत्यादि में चला गया, या इसी प्रकार की बहुत सी घटनाएं हो सकती हैं जिसमें आपका अनावश्यक व्यय हो जाता है, धन एकत्र ही नहीं कर पाते हैं। कई बार आपको लगता है कि आपने सही जगह इन्वेस्ट किया है लेकिन धन का आउटफ्लो होता रहता है, धन रुकता नहीं है, धन की स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में नहीं रहती है। तो उसके लिए उपाय करना है। अब यहाँ देखिए, धन पानी की तरह बह रहा है, पानी चंद्रमा से आता है, तो धन के लिए भी चंद्रमा की स्थिति को देखा जाता है, चाहे वह जन्मपत्रिका हो या सामान्य जीवन में। ऐसे भी धन के लिए चंद्रमा भी उतने ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जिनके चंद्र अच्छी स्थिति में हैं उनके जीवन में धन की कमी नहीं होती, धन की स्टेबिलिटी रहती है, धन एकत्र भी होता है। तो अपने जीवन में, अपने लाइफ में धन को इकट्ठा करने के लिए आप चाहते हैं कि धन हमारे पास संचित रहे जो कि भविष्य में काम आएगा, तो उसके लिए चंद्रमा का उपाय करना है। आपको करना क्या है कि जब भी आप नमक खरीदने जाते हैं तो घर के लिए जो नमक लाते हैं वो तो ठीक है, लेकिन एक पैकेट नमक और भी लाइए आप, वह अपने घर की उत्तर दिशा में रखना है आपको। पुनः कहना चाहूँगा, नमक का एक पैकेट घर की उत्तर दिशा में रखिए, उसको खोलिए नहीं। उत्तर दिशा धन के लिए होती है और चंद्रमा के लिए नमक, नमक का कारक चंद्रमा है। तो जब आप उत्तर दिशा में चंद्रमा की वस्तु अर्थात नमक को रख देंगे तो धन का जो बहाव है, आउटफ्लो हो रहा है, वो रुक जाएगा, धन आपका इकट्ठा होने लगेगा।
अब धन आ रहा था, धन रुक भी रहा है, तो आपने बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा जिन, जिनके पास धन है, आ रहा है, बहुत संचित भी करके रखा है, लेकिन उसका वे उपयोग नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे धन का क्या मतलब कि आप उसको अपने भोग विलास में प्रयोग ना कर पाएं। तो जो सुख समृद्धि है, भोग विलासिता है, वह शुक्र ग्रह से आती है। किसी के भी जीवन में यदि समृद्धि है, सुख है, तो कहीं ना कहीं उसके शुक्र ग्रह बली है, शुभ स्थिति में है। तो आपको अपने शुक्र ग्रह को बलवान करना होगा, शुभ करना होगा। इसके लिए क्या करना है, तो तीसरा उपाय, पूर्व दिशा में आप किसी कंटेनर में, किसी डिब्बे में शुक्र की वस्तु, यहाँ पर चीनी की बात कर रहा हूँ, शुगर, तो एक कंटेनर में आप चीनी रखें अपने घर की पूर्व दिशा में, तो इससे आपके शुक्र बलवान होंगे, आपके रिश्तों में भी मिठास आएगी, सुख समृद्धि ऐश्वर्य की कोई कमी नहीं रहेगी। तो अभी मैंने क्या बताया, मैंने तीन उपाय बताए या फिर ऐसी तीन चीजें कही हैं जो यदि आपके घर में हों तो आपके पास धन का अभाव नहीं रहेगा, धन के रास्ते खुल जाएंगे, धन इकट्ठा होने लगेगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि रहेगी। तो पहला गुरु ग्रह का उपाय जो हल्दी का मैंने बताया, दूसरा चंद्र ग्रह का उपाय जो नॉर्थ दिशा में, नॉर्थ डायरेक्शन में घर के आपको नमक रखना है। तीसरा मैंने बताया शुक्र का उपाय, घर की पूर्व दिशा में आपको शुगर अर्थात चीनी रखनी है। अब और एक महत्वपूर्ण बात जो आपको ध्यान में रखना है कि हर महीने आपको नमक बदलना है, चीनी बदलना है। तो नमक जो पिछला नमक है उसका क्या करना है, उसको आप कहीं जल में प्रवाहित कर सकते हैं। जो चीनी है उसको भी आप जल में प्रवाहित कर सकते हैं या फिर गाय इत्यादि को डाल सकते हैं खाने के लिए। तो यह तीन उपाय यदि आप पूरी आस्था के साथ करते हैं, पूरे विश्वास के साथ करते हैं और अपने कर्म में संलग्न रहते हैं, तो ये तीन ग्रह बहुत ही बलवान होकर आपके जीवन को समृद्ध बना देंगे। जो भी पूरे विश्वास के साथ यह उपाय करेंगे, इन तीन चीज़ों को घर में अपने रखेंगे, साठ दिनों के अंदर अंदर उनके जीवन में परिवर्तन देखने को अवश्य मिलेगा। ध्यान रहे, कर्म प्रधान है, कर्म आपको करते रहना है, ग्रह तभी आपको उचित फल प्रदान कर पाएंगे। तो आशा करता हूं कि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा।
यदि आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।